हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medicine talk में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टमक एसिड से जुड़ी हुई समस्याओं को दूर करने के लिए उपयोग में लाई जाने वाले एक सिरप के बारे में, जिसका नाम है sucral o syrup. यह सिरप दो अलग अलग दवाओं के कॉम्बिनेशन से बनी हुई होती है, जिसमें से पहला है sucralfate और oxetacaine. तो जानेंगे इस वीडियो में कि ये दो दवाइयाँ क्या है, ये कैसे कार्य करती है, ये दो दवाइयाँ कितने स्ट्रेन में इस सिरप में मिलाई जाती है, इसके कौन-कौन से पॉपुलर brand names आपको देखने को मिल जाती है, इसके यूज़ को पूरी अच्छी तरह से जानने वाले हैं, साथ ही इस सिरप को आपको कैसे लेना होता है, इसकी डोजेज़ क्या होती है और अंत में इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में भी जानने वाले हैं। इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और इसी तरह की मेडिसिन जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को जल्द से जल्द शुरू कर लेते हैं। तो यह एक स्पेशल ग्रुप का एंटासिड सिरप है जो कि दो अलग-अलग दवा sucralfate और oxetacaine से मिलकर बनी हुई होती है। इसमें जो sucralfate है वो एक एंटासिड ग्रुप से बिलोंग करता है और ये स्टमक के जो भीतरी भाग होती है उसमें एक इनर लेयर बना देती है, जिससे कि जो स्टमक के एसिड्स होते हैं उससे उस स्टमक के जो भीतरी भाग होती है उससे क्षति पहुंचने से बचाई जा सकती है। साथ ही जो oxetacaine है वो एक लोकल एनेस्थेटिक की तरह कार्य करती है, जिसकी वजह से जो पेट में घाव वगैरह हो जाती है या अल्सर बन जाती है, उसके दर्द जो पेन होती है पेट में उसको ठीक करने का यह कार्य करती है। इसकी अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए कि यह कितने मात्रा में सिरप में मिलाई हुई रहती है, तो इसकी दो अलग-अलग स्ट्रेंथ आती है, जिसमें से पहला स्ट्रेंथ में sucralfate 500 मिलीग्राम प्रति 5 एम एल के साथ रहती है, साथ ही oxetacaine उसमें 10 मिलीग्राम प्रति 5 एम एल रहती है। जो अगली इसकी स्ट्रेंथ आती है उसमें sucralfate की मात्रा बढ़ जाती है, उसमें 1000 एम जी पर 5 एम एल रहती है। साथ ही साथ जो oxetacaine है उसकी मात्रा सेम रहती है, 10 एम जी पर 5 एम एल रहती है। इसके जो ब्रांड नेम्स की बात की जाए तो इसके कई अलग-अलग brand name के साथ आपको मार्केट में देखने की मिल जाती है, लेकिन जो इसकी सबसे पॉपुलर brand name है वो है sucral o syrup. इसके अलावा इसे आप sucraday o, sucrase ओ और भी कई अलग-अलग नाम से मेडिकल स्टोर पर देखने को मिल जाती है। साथ ही यह शुगर फ्री अवेलेबल भी मिल जाती है। इसके अगर पैकेजिंग की बात की जाए तो ये आपको दो हंड्रेड एम एल और टू हंड्रेड एम एल के दो अलग-अलग पैकेजिंग के साथ देखने को मिल जाती है। अब इसकी यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से जान लेते हैं। यह एक अल्सर प्रोटेक्टेंस ग्रुप की दवा है जिसका उपयोग stomach ulcer और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अल्सर के ट्रीटमेंट में किया जाता है। जैसे कि स्टमक में ज़्यादा एसिड सिक्रेशन होने लगती है, ज़्यादा एसिड भरा हुआ होने की वजह से स्टमक की जो इनर लेयर होती है, भीतरी भाग होती है, उसमें इंजरी हो जाती है, घाव बन जाता है, जिसे stomach ulcer कहा जाता है। और यदि यही प्रक्रिया इंटेस्टाइन यानी हमारे आंतों में होती है तो उन्हें इंटेस्टाइनल अल्सर कहा जाता है। इंटेस्टाइन की जो ड्यूडेनल पार्ट होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, उसमें ज़्यादातर ये अल्सर देखने को मिलती है, तो उसके ट्रीटमेंट में इसका उपयोग किया जाता है। इस कंडीशन में व्यक्ति के स्टमक में बहुत ज़्यादा दर्द रहती है, स्टमक में यानी पेट में जलन महसूस होती है, पेखाना में ब्लड आ सकती है, साथ ही वोमिटिंग में भी ब्लड आ सकती है, तो इसके ट्रीटमेंट में इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही एसिड रिफ्लक्स यानी ज़्यादा एसिड सिक्रेशन की वजह से हमें आहार नाल में जलन यानी कि फूड पाइप जो होती है उसमें जलन होने लगती है, पेट में जलन होने लगती है, खट्टे खट्टे डकारें आती है, तो इसके ट्रीटमेंट के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। साथ ही इनडाइजेशन यानी अपच की जो समस्या होती है, खाना नहीं पचने की जो समस्या होती है, उसके ट्रीटमेंट के लिए भी यह सिरप डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। इसके अलावा कई बार व्यक्ति को लगता है कि खाया हुआ खाना गले से बाहर आने लग रही है, उल्टी उल्टी महसूस होने लगती है, यह सब एसिड ज़्यादा सिक्रेशन होने की वजह से होती है। और ऐसा तब होता है जब हम ज़्यादा स्पाइसी फूड खाना खा लेते हैं या फिर अल्कोहल ज़्यादा पी लेते हैं, स्मोकिंग ज़्यादा करते हैं या फिर काफ़ी लंबे समय तक हम कुछ खाना नहीं खाते हैं, भूखे पेट रहते हैं, तो इस तरह की कंडीशन देखने को मिलती है। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए भी डॉक्टर के द्वारा उन्हें यह sucral o syrup दी जाती है। इसके अलावा इन्फ्लामेशन इन स्टमक यानी स्टमक में यदि किसी प्रकार की सूजन आ जाती है, इंटेस्टाइन यानी आंतों में किसी प्रकार की सूजन आ जाती है, तो उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर के द्वारा उन्हें यह सिरप दी जाती है। तो इस प्रकार से स्टमक के जो एसिड होती है उसमें किसी प्रकार की समस्या होने की वजह से, स्टमक की एसिड की ज़्यादा सिक्रेशन होने की वजह से जो समस्याएँ होती है उसको ठीक करने के लिए यह सिरप डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। इसके यूज़ को पूरी विस्तार से जान लेने के बाद अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, यानी इस सिरप को कैसे लेनी होती है, व्यक्ति को कितनी मात्रा दी जाती है। तो इसकी जो डोज रहती है वो पेशेंट के कंडीशन के अनुसार डॉक्टर के द्वारा दी जाती है, लेकिन सामान्यतः इसकी जो डोज दी जाती है उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। तो सामान्यतः इसे फाइव एम एल यानी एक चम्मच व्यक्ति को दिन भर में दो बार या तीन बार दी जाती है, जिससे कि वो उन्हें समस्या ठीक हो जाती है। और इस सिरप को हमेशा आपको खाना खाने से पहले ही लेना होता है और इस सिरप को लेने के बाद आपको कोई भी तरल पदार्थ, कोई भी लिक्विड नहीं लेना होता है, जिससे कि आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलती है। और सामान्यतः इसे पाँच से सात दिनों तक लेने से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती है, लेकिन यदि stomach ulcer या इंटेस्टाइन अल्सर की समस्या है तो इन्हें लंबे समय तक एक या दो महीने तक लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। साथ ही साथ यह प्रेगनेंसी में बिल्कुल से सेफ रहती है और बारह साल से जो अधिक उम्र के बच्चे हैं उन्हें यह सिरप ले सकते हैं। अब अंत में इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। तो व्यक्ति को कॉमनली जो साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं उसमें से व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, कब्जियत की समस्या हो सकती है, व्यक्ति को नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, मसल क्रैम्प्स हो सकती है, डिजीनेस यानी नींद जैसे लग सकती है और या फिर एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। तो व्यक्ति को ये या इसके अलावा कोई और साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तो तुरंत से इस दवा को लेना बंद कर दे और अपने डॉक्टर से मिले ताकि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दी जा सके। तो इस तरह से हमने इसकी पूरी डिटेल जानकारी आपको दे दिया हूँ। वीडियो कैसे लगे वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए और इसी तरह की मेडिसिन जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर लेते। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।